नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे asthma के बारे में, जिसे हम हिंदी में दमा कहते हैं। यह क्या होता है, इसके पीछे क्या क्या कारण होते हैं, इसमें क्या साइन एंड सिम्टम हमें देखने को मिलेंगे और होम्योपैथिक में कौन कौन सी ऐसी वेरी इफेक्टिव homeopathic medicine है जिसकी सहायता से, जिसकी मदद से इस बीमारी को हम हमेशा के लिए जड़ से ठीक कर सकते हैं। और साथ ही साथ में मैं आपको एक कॉम्बिनेशन के बारे में जानकारी दूँगा। यह बायोकेमिक टैबलेट्स है, इसका एक कॉम्बिनेशन आता है, इसकी मैं आपको जानकारी दूंगा, जिसका यूज़ आप इस मेडिसिन के साथ करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे और आपकी दमा की समस्या ठीक हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि मेरे चैनल पे आप नए हैं, मेरा यह वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें ताकि आने वाली ऐसी हेल्थ से रिलेटेड सारी जानकारी, सारी इन्फॉर्मेशन अब सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों मैं अपने चैनल पर हेल्थ से रिलेटेड, मेडिसिन से रिलेटेड, डिसीज से रिलेटेड वीडियो लेके आते रहता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें ताकि जैसे ही मैं हेल्थ से रिलेटेड कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो जानकारी सबसे पहले आपको मिल सके और कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो, कोई भी इन्फॉर्मेटिव हेल्थ रिलेटेड जानकारी आपसे मिस ना हो सके। तो चलिए चलिए दोस्तों बात करेंगे asthma के बारे में। asthma को हम हिंदी में दमा कहते हैं। मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूँ, आप इसे देख लीजिए। जो हमारी श्वास नलिका है जिसे हम ट्रेकिया कहते हैं, यह ट्रेकिया आगे चलकर दो भागों में डिवाइडेड हो जाती है जिसे हम ब्रोंकाई कहते हैं। फर्स्ट फर्स्ट ट्यूब जो होती है राइट साइड में जाती है और दूसरी जो ट्यूब होती है वह लेफ्ट साइड में जाती है, हमारे लंग्स में चली जाती है। जब इन लंग्स में इन्फेक्शन हो जाता है, इन्फ्लामेशन हो जाता है, सूजन आ जाती है, बलगम जम जाता है, हमें सांस लेने में दिक्कत होती होती है, स्पाज्म होता है, मरोड़ होती है, ऐंठन होती है और बलगम बलगम को निकालने में दिक्कत हो जा होती है, तो इस पूरी कंडीशन को हम asthma कहते हैं। तो चलिए दोस्तों अब बात करेंगे कॉज के बारे में कि इसके पीछे हमें क्या-क्या कारण देखने को मिलते हैं। पहले नंबर पे आता है हेरिडिटी, जिसे हम फैमिली हिस्ट्री, जेनेटिक फैक्टर कहते हैं, जिसके कारण हमें यह समस्या सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। यदि आपके फैमिली में, परिवार में किसी को इस प्रकार की शिकायत है तो सबसे ज़्यादा यह कंडीशन हमें asthma की देखने को मिलती है। इसके बाद आता है एलर्जिक कंडीशन। यदि आपको किसी प्रकार की कोई एलर्जी है, धूल से, डस्ट से आपको एलर्जी है, तो asthma की कंडीशन हमें देखने को मिलती है। इसके बाद आता है स्ट्रेस। यदि आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, मानसिक तनाव है, तो यह कंडीशन हमें देखने को मिलती है। इसके बाद आता है स्मोकिंग। यदि आप बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं, सिगरेट वगैरह पीते हैं, तो उसके कारण हमें asthma की कंडीशन देखने को मिलती है। इसके बाद आता है वीक इम्यूनिटी। यदि आपकी इम्यूनिटी वीक है, बार बार आपको सर्दी जुकाम होते रहता है, तो हमें asthma की कंडीशन देखने को मिलती है। यदि आपकी इम्यूनिटी वीक है तो इम्यूनिटी के ऊपर मेरा एक वीडियो है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दी गई है, आप यहाँ वीडियो देखें और इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करें और अपनी प्रॉब्लम को ठीक करें। इसके बाद आता है बार बार सर्दी जुकाम होना। यदि आपको बार बार cough and cold and flu होते रहता है, ठीक हो जाता है, फिर हो जाता है, ठीक हो जाता है, फिर हो जाता है, तो यह धीरे धीरे करके asthma में कन्वर्ट होने लगता है। asthma की शिकायत हमको हो देखने को मिलती है। इसके बाद आता है साइनोसाइटिस और ब्रोंकाइटिस। यदि आपको साइनोसाइटिस, ब्रोंकाइटिस बार बार होते रहता है तो धीरे धीरे करके यह asthma की कंडीशन लेने लगता है। यह मेनली कॉज होते हैं जिसके कारण हमें asthma की कंडीशन देखने को मिलती है। अब बात करेंगे साइन एंड सिम्टम के बारे में कि इसके पीछे हमें क्या साइन एंड सिम्टम देखने को मिलते हैं। पहले नंबर पे आता है सांस लेने में तकलीफ होना। आपको सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होगी, बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। एक्सपायरेशन एंड इंस्पायरेशन, जैसे ही आप सांस लोगे, सांस छोड़ोगे तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। इसके बाद आता है पेन। आपको लंग्स में दर्द जैसा महसूस होगा, स्पाज्मोडिक पेन होगा, लंग्स में मरोड़ होगी, सांस लेने में दिक्कत होगी। यह सिम्टम हमें asthma में देखने को मिलता है। इसके बाद आता है ब्रीदिंग साउंड्स। लंग्स में हमें ब्रीदिंग साउंड सुनाई देगा। ब्रीदिंग साउंड को हम हिंदी में सीटी की आवाज़ कहते हैं। लंग्स में से सीटी की आवाज़ जैसी हमको सुनाई देगी। इसके बाद आता है बेचैनी। पेशेंट्स को जो है बहुत ज़्यादा बेचैनी होगी, घबराहट होगी और छाती में इस तरह का दर्द होगा कि वह छाती को पकड़ के बैठ जाएगा, सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। इस तरह के साइन एंड सिम्टम, इस तरह के लक्षण हमें asthma में देखने को मिलते हैं। अब बात करेंगे homeopathic medicine की। होम्योपैथिक में बहुत ही इफेक्टिव इफेक्टिव homeopathic medicine है जिसका यूज़ करके हम इस समस्या को, asthma की प्रॉब्लम को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। पहले नंबर पे हमारी मेडिसिन है इपिकाक। इपिकाक asthma में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है और खांसते खांसते आपको उल्टी हो जाती है और उल्टी होने के बाद आपको थोड़ा सा रिलैक्स महसूस होता है, थोड़ा सा आराम महसूस होता है, तो आपको इपिकाक मेडिसिन 30 पोटेंसी में यूज़ करना है। आप रिपीटेशन भी बार बार कर सकते हैं। यदि एक्यूट कंडीशन है, आपको तुरंत ही asthma का अटैक आया हुआ है, आपको सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो, हो रही है, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है और खांसते खांसते आपको उल्टी हो गई है, तो 30 पोटेंसी का यूज़ पाँच पाँच मिनट में तीन चार बार भी आप यूज़ कर सकते हैं। इस तरह के साइन एंड सिम्टम, इस तरह के लक्षण हमें इपिकाक में देखने को मिलते हैं। ब्रीदिंग साउंड भी हमको इपिकाक में सुनाई देता है, लंग्स में कफ जम जाता है और ब्रीदिंग साउंड की सीटी जैसी आवाज़ आती है। इपिकाक के सिम्टम इस तरह के हमें देखने को मिलते हैं। थर्टी पोटेंसी में आप यूज़ करें, रिपीटेशन भी कर सकते हैं। इस मेडिसिन का यूज़ कंटिन्यू आपको वन मंथ तक करना है। थर्टी पोटेंसी में आप इस मेडिसिन का यूज़ करेंगे, हायर पोटेंसी में आपको इस मेडिसिन का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। दूसरे नंबर पर हमारी मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम बहुत ही अच्छा काम करती है asthma में। इसमें हमें किस तरह के लक्षण देखने को मिलते हैं? इसमें जो है पेशेंट्स को रात के बारह बजे asthma का अटैक आता है, उसे बेचैनी होती है, घबराहट होने लगती है, पेशेंट्स बेड से उठ के मूविंग करने लगता है और मूव जैसे ही भी करता है तो उसे आराम बिल्कुल भी महसूस नहीं होता, उसे उसे जो है रात में प्यास लगने लगती है। ठंड में asthma का अटैक आता है, ठंड में बिल्कुल भी प्यास नहीं लगती, पर आर्सेनिक के पेशेंट्स को ठंड में प्यास लगने लगती है। वह थोड़ी थोड़ी देर में थोड़ा थोड़ा पानी पीने लगता है और पानी पीने के बाद उसको कुछ हल्का सा रिलीफ महसूस होता है और बेचैनी घबराहट भी कम होने लगती है और सांस लेने में थोड़ा सा रिलीफ महसूस होता है। तो उस कंडीशन में हमें आर्सेनिक एल्बम 30 पोटेंसी का यूज़ करना है। यदि आपकी एक्यूट कंडीशन है तो आप 30 पोटेंसी में रिपीट भी बार बार कर सकते हो, तीन चार बार भी इस मेडिसिन का यूज़ पाँच दस मिनट में आप यूज़ कर सकते हैं। आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। जैसे ही आपकी एक्यूट कंडीशन ठीक हो गई तो आप 200 पोटेंसी का यूज़ करेंगे, रेगुलरली यूज़ करेंगे पंद्रह पंद्रह दिन तक। पंद्रह दिन के बाद आपको मेडिसिन का रिपीटिशन नहीं करना है। आने वाले महीने में भी आपको मेडिसिन का रिपीटिशन नहीं करना है, आपकी यह प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। मैं और मैं जो आपको आखिरी में जो कॉम्बिनेशन बताऊंगा उस कॉम्बिनेशन का बायोकेमिक मेडिसिन का आप यूज़ करते रहिएगा, थ्री मंथ तक आपकी यह प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तीसरे नंबर पे हमारी मेडिसिन है, बहुत ही इफेक्टिव homeopathic medicine है, जिसका नाम है क्यूप्रम मेटेलिकम। क्यूप्रम मेटेलिकम में सांस लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और स्पाज्मोडिक पेन होता है लंग्स में। लंग्स में ऐसा लगता है कि लंग्स मेरे सुकड़ जाएंगे, मुझे सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। इस तरह के लक्षण हमें क्यूप्रम मेटेलिकम में देखने को मिलते हैं। क्यूप्रम मेटेलिकम का एक मैं कीनोट सिम्टम बता रहा हूँ, जैसे सर्दी जुकाम ठंड के टाइम होता है, ठंड के टाइम में ही asthma का अटैक आता है और पेशेंट्स जो है कोल्ड ड्रिंक कोल्ड ड्रिंक पसंद करता है। जैसे ठंड में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, ठंड में asthma का अटैक आ रहा है और पेशेंट्स को फ्रिज का ठंडा पानी पिलाया जाए तो उसके asthma में उसको रिलीफ महसूस हो रहा है, तब हमें क्यूप्रम मेटेलिकम का यूज़ करना है। 200 पोटेंसी में करना है, डेली 15 दिन तक करना है। इसके बाद इस मेडिसिन का रिपीटेशन नहीं करना है, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। आपकी यह जो प्रॉब्लम है पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। जैसे मैंने आपको बताया कीनोट सिम्टम, ठंड में asthma का आपको अटैक आया और आपने फ्रिज का ठंडा पानी पिया और आपको रिलीफ महसूस हुआ, तो इसमें जो पेशेंट्स है एक बार में एक गिलास पानी पी जाता है और आर्सेनिक एल्बम में थोड़ी थोड़ी देर में थोड़ा थोड़ा पानी पीता है, घबराहट बेचैनी रेस्टलेस महसूस होती है तो आर्सेनिक देना है। क्यूप्रम मेटेलिकम में रेस्टलेस बेचैनी घबराहट बिल्कुल भी नहीं होती, तब हमें क्यूप्रम मेटेलिकम का यूज़ करना है। ठंडा पानी पीने में आराम आता है asthma में, तो हमें क्यूप्रम मेटेलिकम 200 पोटेंसी में यूज़ करना है। आपकी यह जो प्रॉब्लम asthma की है पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। चौथे नंबर पे हमारी बहुत ही इफेक्टिव homeopathic medicine है जिसका नाम है ग्रैंडिला। मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूँ। ग्रैंडिला का मदर टिंचर आपको यूज़ करना है, बहुत ही अच्छा काम करता है asthma में। इसमें जो है कफ जम जाता है, ब्रीदिंग साउंड का सुनाई हमें लंग्स में आता है और इसका जो कफ होता है बहुत ही ज़्यादा लेसेदार होता है और चिपका चिपचिपा होता है, पीले कलर का होता है और कफ को निकालने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और कफ जैसे ही निकल जाता है थोड़ा सा आराम महसूस होता है। तो उसमें ग्रैंडिला का आपको मदर टिंचर यूज़ करना है। एक कप गुनगुना पानी लेना है, आपको गुनगुना पानी में ही इस मेडिसिन का यूज़ करना है।
पंद्रह बूंद सुबह, पंद्रह बूंद दोपहर में, पंद्रह बूंद रात में। कंटिन्यू थ्री मंथ तक रेगुलरली इस मेडिसिन का आप यूज़ करना है। आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट्स मिलेंगे। आपकी यह प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। पाँचवें नंबर पे हमारी मेडिसिन है काली बाइक्रोम। काली बाइक्रोम asthma में बहुत ही अच्छा काम करती है। काली बाइक्रोम में जो लक्षण हमें देखने को मिलते हैं, सुबह के चार पाँच बजे asthma का अटैक आता है और चार पाँच बजे ही आएगा इसका सुबह के टाइम, और कफ निकालने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, रेशेदार होगा, चिपचिपा होगा और निकालने की कितनी भी कोशिश करो निकलेगा नहीं, चिपक जाएगा बिल्कुल। ऐसा लगेगा कि लंग्स में क्रैम्पिंग पेन हो रहा है और निकालने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। थोड़ा सा निकलेगा फिर चिपक जाएगा, थोड़ा सा निकलेगा फिर चिपक जाएगा। इस तरह के लक्षण हमें काली बाइक्रोम में देखने को मिलते हैं। इस तरह का यदि आपका कफ है, चिपचिपा है, निकल नहीं रहा है बिल्कुल भी, तो काली बाइक्रोम 200 पोटेंसी में कंटिन्यू 15 दिन तक यूज़ करना है। इसके बाद इस मेडिसिन का रिपीटेशन आने वाले 15 दिन में यदि आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो ही रिपीटेशन करना है, नहीं तो बिल्कुल भी काली बाइक्रोम का आपको रिपीटेशन नहीं करना है। आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे और आपकी यह प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। यह पांच homeopathic medicine है जिसका आपको यूज़ करना है। जैसे मैंने आपको रिपीटेशन बताया, आपकी यह प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। अब मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ बायो कॉम्बिनेशन नंबर दो में आप पिक्चर लगा देता हूँ, आप इसे देख लीजिए। यह बहुत ही इफेक्टिव कॉम्बिनेशन है। इसमें चार प्रकार के ऐसे बायोकॉमिक साल्ट से मिलकर यह कॉम्बिनेशन बनाया गया है जिसका यूज़ asthma में किया जाता है। इसका यूज़ दोस्तों आपको कंटिन्यू चार मंथ तक करना है। पाँच गोली सुबह, पाँच गोली दोपहर में, पाँच गोली रात में कंटिन्यू यूज़ करेंगे। गुनगुने पानी के साथ यूज़ करेंगे, आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट्स मिलेंगे। कैसी किसमें जो बायोकेमिक मेडिसिन मिलाई गई है जो बहुत ही इफेक्टिव है, पहले नंबर पर मिलाई गई है काली म्यूर, दूसरे नंबर पर मिलाई गई है मैकफॉस। यदि आपको क्रैम्पिंग पेन होता है, मरोड़ होती है लंग्स में, उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके बाद इसमें मिलाई गई है नाइट्रम म्यूर, इसके बाद इसमें मिलाई गई है नाइट्रम सल्फ। यह चार मेडिसिन इसमें मिलाई गई है। कॉम्बि कॉम्बिनेशन के नाम तो मुझे वैसे ही याद है, आप मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूँ, कॉम्बिनेशन आप देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा काम करती है asthma में। इस मेडिसिन के साथ ये भी जो भी जो भी आपके लक्षण मैच कर रहे हैं वह मेडिसिन आप यूज़ करें और इस कॉम्बिनेशन को आप कंटिन्यू रेगुलरली चार मंथ तक यूज़ करें, आपकी यह प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो आशा करता हूँ तो मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक कर दें। यदि आपके परिवार में, फैमिली में किसी को asthma की प्रॉब्लम है तो यह वीडियो उन तक शेयर कर दें ताकि वे वह इस मेडिसिन का यूज़ करके अपनी प्रॉब्लम को हमेशा के लिए ठीक कर सकें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।